Hello good morning friends, welcome back to new vlog. और आज देखिए हम लोग जो है आज अपने इस व्लॉग में ये Adenium के seedlings के बारे में बात करने वाले हैं। एक्चुअली अब से मैं सोच रहा हूँ कि मैं रेगुलरली इस तरह का व्लॉग अपलोड करता रहूँ और Adenium के जो है रेगुलर अपडेट देता रहूँगा और कुछ जो मेरा पर्सनल काम है, लाइफस्टाइल है, ऐसा सब कुछ दिखाता रहूँगा। तो आप लोगों को कैसा लगेगा मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और अभी तक मैंने जो एक व्लॉग ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है वो आपने अभी तक नहीं देखा तो जाके देखिए और थोड़ा सा अपना प्यार दिखाइए उस व्लॉग पे। और आज जो है हम इस व्लॉग में हमारे ये adenium seedlings के बारे में बात करेंगे। देखिए एक्चुअली अभी अभी बारिश हुई है एक दो घंटे पहले, तो थोड़ा बहुत देखिए बारिश का इफेक्ट है यहाँ पे। और जो मेरे सारे बड़े प्लांट है वो मैंने नीचे जो नेट हाउस बनाया है उसमें ट्रांसफ़र कर दिए है। उसका रीज़न ये है कि उन सभी पे अभी देखिए फ्लावरिंग आने वाली है, बर्ड्स आने वाले हैं। ऑलरेडी बर्ड्स तो आ चुके हैं, तो वो यहाँ ओपन में बारिश में रहेंगे तो क्या होगा कि जो बर्ड्स है उस पर बारिश गिरने से सारे बर्ड्स नीचे गिर जाएंगे, फ्लावर ड्रॉपिंग हो जाएगी। इसलिए मैंने जो बड़े प्लांट है वो सभी यहाँ से हटा दिए हैं। और ये जो seedlings है उनको मैंने अभी यहाँ पे ही रखा है, क्योंकि मैं जो seedlings है वो हार्ड कल्चर में ग्रो करता हूँ और उसको अभी फ्लावरिंग की कोई टेंशन है नहीं, सिर्फ हमें ग्रोथ चाहिए, तो इसको बारिश की कोई इफेक्ट होती नहीं। तो ये सब अभी यहाँ पर ही है। और हार्ड कल्चर क्या होता है वो मैं video में आगे आप लोगों को बताऊँगा। video थोड़ा लंबा होगा, लेकिन जो ये seedlings आप देख रहे हो उसके बारे में काफ़ी डिटेल में मैं बात करने वाला हूँ कि देखिए seedlings की क्वालिटी देखिए थाईलैंड जैसी है। और अब हम यहाँ पे कैसे इस तरह के seedlings grow कर सकते हैं, मैं क्या केयर करता हूँ और मुझे कितनी कॉस्टिंग पड़ी है इस seedlings की, और अगर इसको मैं सेल करने वाला हूँ या नहीं और कहाँ पे करूँगा, ये सब मैं इस video में आज आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो video पूरा देखिए, आपको सब डिटेल मिल जाएगी। और दोस्तों अब यहाँ तक आ चुके हैं, आपको video मेरे रेगुलरली देखते हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंफॉर्मेटिव video बनाता रहूँगा। नीचे बेल आइकन है वो भी आप क्लिक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आपको मेरे video अगर पसंद आते हैं तो उसको लाइक कीजिए और कमेंट में अगर आपके कोई क्वेश्चन हो तो वो भी मुझे बताइए, मैं उसके ऊपर भी video बनाने की कोशिश करूँगा। देखिए दोस्तों, आपकी लाइक और कमेंट का video में काफ़ी जो है वो रोल होता है, उससे video की रीच भी काफ़ी बढ़ती है और का-, काफ़ी नए नए लोग भी जुड़ते हैं। और देखिए अभी मैंने एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है, तो इसके ऊपर अगर आपको डिटेल में video चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, इसके ऊपर भी मैं बना दूंगा।
देखिए एक्चुअली इंडिया में इस टाइप का वीडियो आपको कहीं पे नहीं मिलेगा। और मैंने किस तरह से ये अभी 80 परसेंट काम समाप्त हुआ है, अभी बाकी है थोड़ा, मैं उस पर फिर से वीडियो बनाऊंगा अगर आपने कमेंट सेक्शन में मुझे बताया तो। तो देखिए दोस्तों हमारे ये सीडलिंग्स। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब कर दिया होगा। तो चलिए हम हमारे वीडियो के टॉपिक में आगे बढ़ते हैं कि हम किस तरह से इस टाइप के सीडलिंग्स ग्रो कर सकते हैं और मुझे कितना ये वक्त लगा। क्योंकि दोस्तों देखिए ये कोई ओवरनाइट प्रोसेस नहीं है कि हमने अभी लगाया और ये चार पाँच महीनों में ऐसे सीडलिंग्स बन गए। काफ़ी वक्त लगता है और सबसे पहले आपको सीखना पड़ता है, ये इसमें नॉलेज होना काफ़ी ज़रूरी है। मैंने कोई ये एक दिन में या एक साल में नहीं बनाए, मैं पिछले पाँच साल से सीडलिंग्स ग्रो कर रहा हूँ और मैंने जो पाँच साल पहले शुरुआत की थी तब काफ़ी ख़राब डिज़ास्टर हुआ था। मेरे सीडलिंग्स जो सीड्स है वही जर्मिनेट नहीं हो पा रहे थे और जो जर्मिनेट हो गए तो वो किसी अच्छी तरह ग्रो नहीं हो पा रहे थे। लेकिन अब देखिए ये रिज़ल्ट, ये सिर्फ दो साल के आसपास के हैं, पूरे दो साल अभी हुए नहीं, शायद अठारह महीने जैसा हुआ है। तो देखिए किस तरह से अब ग्रो हो रहे हैं, क्योंकि अब मुझे पूरी नॉलेज आ चुकी है कि किस तरह से ग्रो करने हैं, क्या है, तो वो सब मैं आप लोगों को शेयर करूंगा। और दोस्तों देखिए इतने ही नहीं, मैंने इससे भी बड़े सीडलिंग्स कर दिए हैं। ये देखिए ये सभी जो है हमारे तीन चार साल के हो चुके हैं, ये सभी मैंने ही सीड से ग्रो किए हैं। तो देखिए थाईलैंड जैसी क्वालिटी हमारे पास भी अब आ रही है। तो दोस्तों ये सब नॉलेज का और जो आपके एक्सपीरियंस है उसका ही रिज़ल्ट है, उसके बिना आप कुछ नहीं कर सकते। कब आपको क्या करना है, क्या फर्टिलाइज़र देना है और किस तरह से ग्रो करना है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए मैं यहाँ पर हूँ, आप लोगों को मैं हर तरह की नॉलेज देता रहता हूँ। एक्चुअली कभी मेरे से गलती ये हो जाती है कि मैं वीडियो जब बनाता हूँ कोई स्क्रिप्ट नहीं होती, जो भी दिमाग में आता है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो कभी-कभी कुछ टॉपिक छूट जाते हैं तो वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं उसके ऊपर जो है वीडियो बनाने की या फिर कमेंट में आपको जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। ये देखिए, और काफ़ी लोग क्या होते हैं आपको बता देंगे कि चार महीने में मेरा इस तरह का सीडलिंग्स हो गया, पाँच महीने में, छः महीने में। तो देखिए दोस्तों ये कोई पाँच या छः महीने में इस तरह के सीडलिंग्स नहीं बनते। इसके लिए आपको कम से कम एक साल से लेके डेढ़ साल तो आप मान ही लीजिए, डेढ़ साल से दो साल तक का वक्त लगता है। और कभी-कभी बन भी जाता है, लेकिन वो काफ़ी कम मात्रा में। आपके अगर सौ सीड्स लगाए तो शायद एक सीड्स बने इस तरह का छः सात महीनों में। वो बाकी सभी तरह के सभी प्लांट इस तरह से बनाना आपको मुश्किल है, मुश्किल नहीं इम्पॉसिबल ही है समझ लीजिए।
तो चलिए पहले आप मेरा प्लांट देख लीजिए सभी सीडलिंग्स, ताकि आपको पता चले कि ये कोई एक दो सीडलिंग्स नहीं, मेरे पास कितने इस तरह के हैं। तो देखिए आप सभी सीडलिंग्स देख लीजिए। ये मैंने शायद दो साल पहले करीबन 200 से 300 सीड्स मैंने लगाए थे, उसमें से ये सभी सीडलिंग्स बने हैं। और ये देखिए मेरे पास अभी हर तरह के सीडलिंग्स है, टावर फॉर्म में भी है और ये सब कोई पुरानी वैरायटी नहीं, लेटेस्ट वैरायटी है सभी। ये देखिए टावर फॉर्म भी मैं बनाता हूँ, ब्लैक वैरायटी, सब कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखिए, और ये आप उस पे सभी पे बर्ड्स आए हैं ज़्यादातर सीडलिंग्स पे, तो उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये सीडलिंग्स कितने मैच्योर हो चुके हैं। देखिए आप कहीं चार पाँच महीने के सीडलिंग्स दिखे तो उसे आप ख़रीदने की कोशिश ना करें, आपको शायद सस्ता लगेगा इसलिए आप सोचोगे कि इसे ख़रीद ले हम, लेकिन उसमें प्रॉब्लम काफ़ी आएगी। सबसे पहले तो उसे सेटल होने में काफ़ी दिक्कत आएगी, उसके बाद जो है वो फ्लावरिंग देने में और दो साल लगा देगा। देखिए Adenium दो से तीन साल पहले फ्लावरिंग अच्छी तरह नहीं देते। देखिए इस तरह से बर्ड्स आएंगे लेकिन वो कुछ एक दो आएंगे, ज़्यादा नहीं आएंगे। तो इससे बेटर है आप पाँच सौ रुपये का सीडलिंग्स ख़रीदे तो वो उसमें थोड़े पैसे ज़्यादा लगा कर आप जो है अच्छा सा ख़रीदे हज़ार पंद्रह सौ का, ताकि जो है जल्दी से फ्लावरिंग आए। ये देखिए एक्चुअली दोस्तों बारिश आ रही है, ये देखिए फ्लावर भी आ रही है अच्छी तरह से। तो दोस्तों देखिए बारिश शुरू हो गई है, अब मैं शाम को वीडियो पूरा शूट करूँगा, अभी मुझे बंद करना पड़ेगा।